नमस्कार आप सभी का स्वागत अपने यूटूब चैनल के उपर तो सबसे पहले तो आपको सवतंतरता दिवस की हार्दिक सुपकामना है आज हम आपको जेपूर सिटी में थोड़ा सा भार की तरफ नाइट वी दिखाएंगे जो अपनी जेपूर राजस्तान की दरोबर है उनकों किस परकार से लाइट में सजय जाता है और सबसे बड़ी बात है कि मोदी जी निस वार ये क्या बोला कि हरगर तिरंगा हो तो आप जेपूर में जहां कई भी देखो कि आपको घरगर तिरंगा हर गाड़े के उपर तिरंगा ये तिरंगा मिलेंगे तो आईए हम जेपुर को नाइट में सजाए गया है हलो एवरिवन तो अब अपन चलते हैं बाइक से सीधा सेंट्रल पारक जहां पर अपना तिरंगा हवा में लहरा रहोगा तो सबसे पहले आपको दिखाएंगे अपना तिरंगा चलिए तो अब हम पहुंच चुके हैं जेपुर के सेंट्रल पारक में अब देखिए आप यहां पर तिरंगा हवा में किस परकार लहरा रहा हैं मतलब देखिए बादलों के बीच में कैसा अपना तिरंगा लहरा रहा है और यह है अपना इस टेचू सरकिल यहां पर इसको चारों तरफ से घूम के दिखाते हैं आपको इस टेचू सरकिल के पास भी आज बहुत ही भीड इखटा हो रही है देखिए क्या व्यू दिख रहा है आप अच्छे से देखिए सिदा अपन चलते हैं हवामेल की तरफ यहां पर तो रोड बहुत खाली है लेकिन आगे बहुत ही जाम मिलने वाला है आज जेपूर सिटी के अंदर वारी सड़के भरी हुई है यह गेट है जो हवामेल में जाते हैं उससे पहले का व्यू है इसके बाद में अब आप हवाम हवामेल को देखिए यह देखिए यहां पर बहुत से लोगों की भीड जमारों किये फोटोज ले रहे हैं हवामेल बहुत ही अच्छा दिख रहा है इसके बाद सीधा अमर जवान जोती के पास चलते हैं यहां पर देश के सभी जितने भी जो जवान है सही जवान उनको या बहुत ही फोटोज ली जा रही है तो इसके बाद में अब हम चलेंगे सीधा राजस्तान की जो विदान सभा है वहां पर तो चलिए अब चलते हैं विदान सभा के पास वहां का भी आपको व्यू दिखाते हैं तो यह है अपनी विदान सभा यह सामने से देखिए विदान स मतलब क्या लग रही है बिलकुल ऐसे लाइटिंग से बिलकुल अच्छे से सजाया हुआ है यह अपनी विदान सबा के आसपास का व्यू है आप देखिए चारों तरफ किस परकार से भीडी खटा हो रखी है आप जितनी दूर तक देखोगे आपको लाइट से लाइट से देखिए यह फिर से देखिए अच्छे से विदान सबा को यह है अपनी राजस्तान के विदान सबा और तो चलिए अब यहां से वापिस चलते हैं अपनी घर की तरफ यह मैट्रों के पुलिया जहां पर भी लाइटिंग के दौरा पूरी लाइटिंग तिरंगे के समान लग रही है चलो ठीक है बाई धन्यवाद आप सभी का